आ गए आप सब, आपका स्वागत है दोस्तों एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ एक जादुई चाय। जी हाँ दोस्तों, ये जो चाय है जिसका सेवन मैं कर रही हूँ, ये आप लोग के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। जी हाँ, कब्ज़ रोगियों के लिए ये रामबाण है। सर्दी खांसी जुकाम बुखार को दूर रखता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बुखार आ रहा है, आपके गले में खर्रास है, आप इसका सेवन कर सकते हैं। ये जो चाय है इसको पीने के बाद आपकी आंखों की रोशनी बढ़ सकती है और साथ ही दोस्तों ये जो चाय है वेट लूज़ करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। बहुत ही जादुई चाय है और इस चाय को बनाने के लिए केवल आपको दो चीज़ों की आवश्यकता है और वो दो चीज़ ना आपके किचन में बड़ी आसानी से मिलने वाला है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। हर रोगों की एक दवा है ये चाय, बस दिन में एक बार इसका सेवन करना है। दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं आपकी दोस्त Shruti Gupta. तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो चाय बनाने से स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये चाय आपको कैसे बनानी है और इसका सेवन कैसे करना है और कौन से रोगों में फ़ायदा देता है, ये भी मैं आपको साथ में बताती चलूँगी। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला काम हम लोग ये जादुई चाय बना लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, बस आपको एक पैन लेना है। जी हाँ, आप चाय वाला पैन ले सकते हैं। इसमें आपको दो कप पानी ऐड करना है। एक्चुअली मैं डेढ़ कप ये जो चाय है इसे बनाऊंगी, यानी दो कप पानी जब एक भाग जब पानी का उड़ जाए, ठीक है, तो तीन भाग रह जाता है, लगभग डेढ़ कप, दो कप का डेढ़ कप हो जाए। आई थिंक आप समझ गए होंगे। तो डेढ़ कप चाय मेरी बनके तैयार होगी। तो मैंने इतना पानी ले लिया। अब इसमें उबाल आने देते हैं। उबाल आने के बाद इसमें हमें ऐड करना है सौंफ। जी हाँ, दो चम्मच लगभग सौंफ ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सौंफ को अच्छे से उबल जाने देंगे। तब तक मैं आपको बता दूँ, सौंफ का पानी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जी हाँ, ये जो चाय बन के तैयार होगी ना, ये आपकी याददाश्त को बढ़ाएगी, आपके आँखों की जो रोशनी है उसे बढ़ाएगी। सौंफ का पानी जो होता है हमारे पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद होता है। पेट से जुड़े सारे रोग, यानी आपके पेट में गैस बन रही है, कब्ज की प्रॉब्लम है, पेट फूलता रहता है, आपको भूख नहीं लगती, आप खा नहीं पाते हो, आप बस इसका सेवन करना शुरू करो, आपको भूख लगनी शुरू हो जाएगी, आपकी जो गैस है ना वो छूमंतर हो जाएगी, कब्ज़ तो पता ही नहीं चलेगा कि आपको कभी कब्ज़ भी थी। जी हाँ, बहुत ही फ़ायदेमंद है और आपके वेट लूज़ करने में भी ये फ़ायदेमंद है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो इलायची। जी हाँ, इलायची, ये छोटी इलायची है जिसे हम चाय वगैरह में यूज़ करते हैं, मिठाइयों में यूज़ करते हैं। बड़ी इलायची का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ दो इलायची लेनी है, इसको भी डाल देना है। अब इसे अच्छे से उबल जाने दीजिए, पक जाने दीजिए। लगभग पाँच मिनट आपको इसे पकाने में लगेंगे, पाँच से छः मिनट आपको पकाने में लगेंगे।
दोस्तों, आप कितने भी डाइटिंग करके थक गए हो, आपका वज़न कम नहीं हो रहा, तो बस आप ये सौंफ इलायची का पानी पीना शुरू कर दें। जी हाँ, इलायची वेट लूज़ करने में बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद है, बहुत ही जल्दी वेट को कम करने में हमारी हेल्प करती है। इलायची में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे ब्लड प्रेशर स्तर को नियंत्रण करने में हमारी हेल्प करती है। इलायची जो होती है हमारे मुंह के बैक्टीरिया को भी दूर करती है, यानी मुंह से जो बदबू आती है, कैविटी की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है। शुगर लेवल को भी कंट्रोल करने में हमारी हेल्प करती है। इलायची बहुत ज़्यादा यूजफुल है और ये सौंफ इलायची की जो चाय बन के तैयार होती है ये सारे रोगों को दूर कर देती है। जी हाँ, सर्दी खांसी जुकाम की अगर प्रॉब्लम है, आपके गले में दर्द रहता है, आप इसका सेवन करो, आपकी सर्दी खांसी जुकाम भी छूमंतर हो जाएगी। दोस्तों, हमारी चाय बनके तैयार होगी। अब मैं इसे छान लेती हूँ। दोस्तों, इस चाय को आपको गुनगुना ही पीना है, बहुत गर्म बहुत ठंडा नहीं पीना है। आप दिन में से कभी भी पी सकते हो, सुबह खाली पेट पी सकते हो, खाने के आधे घंटे बाद पी सकते हो, या रात में सोने से पहले भी इसका सेवन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इसे आप काढ़ा के रूप में पी सकते हो। एक बात बता दूं, इसमें चाहो तो आप चीनी ऐड करना चाहो तो आप ऐड कर, ऐड कर सकते हो, आप गुड़ ऐड करना चाहो तो ऐड कर सकते हो। लेकिन आपको बता दूं, सौंफ की जो, जो टेस्ट होता है, सौंफ का जो स्वाद होता है वो मीठा होता है, तो आपको एक्स्ट्रा चीनी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हो सकता है कुछ लोग को ये टेस्ट पसंद ना आए, वैसे बहुत ही टेस्टी है, अगर पसंद ना आए तो आप इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हो। ये चाय ना पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। जी हाँ, सौंफ और इलायची का जो फ्लेवर है, बाप रे, बहुत ही कमाल का है। दिन में आप कभी भी सेवन कर सकते हो, गुनगुना ही सेवन करना है, बहुत गर्म नहीं और ना ही बहुत ही ठंडा, गुनगुना सेवन करिए। गुनगुना जो सौंफ का गुनगुना पानी होता है वो हमारे आंतों की भी सिक, सिकाई करने में हेल्प करता है, तो जो पेट के अंदर की जो सूजन है वो भी कम हो जाती है। साथ ही दोस्तों, सौंफ के फ़ायदे और इलायची के फ़ायदे हमारे बॉडी को मिलती है, इसके बेनिफिट्स हमारे, इसकी गुडनेस हमारे बॉडी को मिलती है और बहुत से रोगों में ये फ़ायदेमंद हो जाती है। तो दोस्तों, आप भी ये चाय बना के पी सकते हो, बहुत ही इजी है इसका सेवन करना। आप में से बहुत से लोगों ने शायद इसका सेवन भी किया होगा, क्योंकि ये आज की नहीं बहुत ही पुराना नुस्खा है, बहुत ही पहले से इसका सेवन किया जाता है। जी हाँ, गैस के रोगों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है, पेट फूलने लगता है, इस तरह की प्रॉब्लम होती है, तो अगर आपको गैस बनती है, पेट फूलता है, भूख नहीं लगती है, तब भी आप इसका सेवन कर सकते हो। बच्चों के लिए भी फ़ायदेमंद है, लेकिन बच्चों के लिए मैं आ, आप लोग से ये कहना चाहूँगी कि छोटे बच्चों को हो सके तो इसका सेवन करने बिल्कुल मत दीजिए। और हाँ, 12 साल के ऊपर के बच्चों को आप शायद आधा कप इसे दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन ना बहुत ही डेली नहीं कि उनको वेट लूज़ करवा दो, बहुत लोगों की आदत होती है, उनके बेटे काफ़ी हैवी होते हैं, ठीक है, तो वो चाय देना शुरू कर देते हैं, आयुर्वेदिक चीज़ें देना शुरू करते हैं ताकि उनका वेट लूज़ हो जाए। उनको वेट लूज़ करने के लिए आप उनको गेम करवाओ, ठीक है, खेल करवाओ, तभी उनका वेट लूज़ हो, उनके डाइट को कंट्रोल करो। लेकिन इस तरह की चीज़ों का लगातार उनको सेवन नहीं करना चाहिए। हाँ, उनके पेट में दर्द हो रहा, सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम है, तो आप एक या दो बार आप ये चाय उन्हें दे सकते हैं, रेगुलर उन्हें नहीं देना है। तो दोस्तों आप इसे ट्राई करना, इस चाय का सेवन ज़रूर करना। उसको सेवन करने के बाद आपका जो भी अनुभव हो मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में जरूर शेयर करना। दोस्तों अगर आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कर देना। मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ। तो दोस्तों और इस वीडियो को अपने परिवार के सदस्यों, मित्रों के साथ जो व्हाट्सएप ग्रुप होता है ना, फैमिली ग्रुप, दोस्तों का ग्रुप, वहाँ ज़रूर शेयर करेगा, क्योंकि ये वीडियो ना हो सकता है किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो। तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा। और आप पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और तब तक मैं अपनी चाय फिनिश कर लेती हूँ।